मेट्टूर बांध से पानी की सप्लाई का अभाव होने के कारण सांबा धान के उत्पादन में कमी आने तथा ग्रीष्मकाल काफी खतरनाक होने की आशंका से फसल की खेती के प्रति किसानों में उत्साह घटने से तमिलनाडु में धान चावल का भाव तेज होने लगा है। तिरुचि जिले में फाइन के साथ ही अच्छी किस्मों के धान का खरीद मूल्य 40 प्रतिशत तक बढ़ गया है, जिसका असर चावल के दाम पर पड़ना स्वाभाविक ही है। स्वयं कृषि विभाग का कहना है कि अगले छह महीनों के दौरान वहां चावल के थोक बाजार मूल्य में पंद्रह रुपये प्रति किलो तक का भारी इजाफा हो सकता है। तमिलनाडु में रबी कालीन धान की खेती संतोषजनक ढंग से नहीं हो सकी और अब किसानों का ध्यान अगले खरीफ सीजन पर केंद्रित है। उसकी फसल आने में अभिभूत समय काफी है। तिरुचि जिले में सांबा धान का उत्पादन क्षेत्र पिछले साल के छप्पन हजार हेक्टेयर से घटकर इस बार पैंतीस हजार हेक्टेयर पर अटक गया है। सांबा धान के लगभग 60 प्रतिशत उत्पादक फाइन वैरायटी की खेती करते हैं, इसलिए चावल मिलों ने उत्पादन घटने की आशंका को देखते हुए धना का स्टॉक रखना शुरू कर दिया है। तमिलनाडु के डेल्टा संभव तथा कर्नाटक के कुछ क्षेत्रों में भी धान का स्टॉक दबाने की कोशिश हो रही है। ग्रीष्मकाल में मौसम प्रतिकूल रहने की संभावना से भी बाजार को तेजी का सपोर्ट मिल रहा है। फाइन वैरायटी के धान की बासठ किलो वाली बोरी का दाम पिछले साल एक हजार तीन सौ रुपये तक पहुंचा था, जो इस बार एक हजार आठ सौ रुपये के करीब पहुंच चुका है। आगे इसमें कुछ और बढ़ोतरी होने की संभावना है। किसानों का कहना है कि फाइन वैरायटी धान के उत्पादक सीधी खरीद केंद्रों पर अपने उत्पाद बेचने से हिचक रहे हैं, क्योंकि वहां इसका भाव 908 रुपये प्रति 40 किलो चल रहा है। दूसरी ओर प्राइवेट चावल मिलर्स इस बार सीधे किसानों से उसके खेतों पर धान खरीदने के इच्छुक हैं। इससे उत्पादकों का परिवहन सहित अन्य खर्चों की बचत हो जाएगी। कुछ किसानों को एक हजार सात सौ अस्सी रुपये प्रति बोरी की दर से अपना धान बेचने का अवसर मिल रहा है। Bureau report, Market Times TV.